कैई दिनों से प्लानिंग बनाते बनाते आखिर हम आज पहुंच ही आएं हैं दोस्तों देख सकते हैं यह रात का समय है और हम लोग रात में आए हैं और कहां पे आए हैं क्या करने आये हैं बिलकुल हम आपको सब कुछ दिखाएंगे कि हम कहां पर आये हुए हैं और ये बिल्कुल रात में हम आये हैं कई दिनों से हम यहां आना चाह रहे थे हमको पता चला था जब से यहां के बारे में कैसे हूँ आप सब आज हम आये हैं पिकेटली तो आप लोग देख सकते हैं हम दो पिकेटली होटल आए हैं लखनौ और यहां पर स्वेल लगी हुई है बहुत सारे कपड़े वगएरा यहां मिल रहे हैं हमें पता चला है तो आज हम आए हैं यहां पर देखने कि यहां पर क्या विक रहा है और क्या लेने वाला है तो सुनने में आया था हमको कि यहां प हम और आपको दिखाइंगे कि यहां पर पर करेंगें कि इसे बर्स 2021 करदेशंव बच्छे फ्लियर आ चुके हैं सब ही गाड़ी से उतर रहे हैं और अब हम लोग जाएंगे नीचे तो यह देख सकते हैं बेस्मेंट में यह सेल चल रहे हैं तो सब लोग नीचे जा रहे हैं और हम भी यह नीचे जा रहे हैं बहुत भीड है यहाँ पर हमने देखा है अभी हम अंदर नहीं गए हैं बाहर से हमको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर बहुत भीड है और यह लखनव के ही सारे लोग हैं यहाँ पर लखनव से आये हैं जो भी अगल बगल के हैं लोग या जिनको पता है दूर के भी हैं तो मेडियम साइज लीजिए आप चाहे तो आप ट्रिपल एक्सल दे लीजिए कोई भी मतलब साइज हो आपका यहाँ पर हर साइज की कपड़े मिल रहे हैं और कम रेंज में मिल रहे हैं यह तो बात सही है मैंने यहाँ आके देखा है तो कम रेंज में और अच्छा समान भी मिल रहा ब्रांडेट कपड़े हैं जो कम रेंज में मिल रहे हैं और सूट के अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारी चीजे हैं जो की काफी कम रेंज में हैं यह देख सकते हैं आपकी हर साइज की कुर्तियां हैं यहाँ पर कॉटन कुर्तियां हैं वसे तो कुल मिला के देखा तो यहां पर cotton कपड़े बहुत है यानि कि गर्मीयों में पहनने वाले कपड़े बहुत ज्यादा है और सर्दियों में पहनने वाले कपड़े भी हैं कुछ जाकेट वगेरे के इस्टॉल भी लगे हुए हैं यहाँ पर पर्स भी है और पर्स भी काफी अच्छी क्वाल्टी में है तो बहुत लोग आये हुए हैं यहाँ पर इस टाइम तो हम लोग आये हुए हैं करीब रात के 8 बज रहे हैं तो 8 बजे की करीब हम आये हैं तो भीड़ आप लोग देखी सकते हैं कि किस तरह से भीड़ ह यहाँ पर पिलो बहुत अच्छी अच्छी है और बहुत सारे जो भी घर में इस्तेमाल करने वाली चीजें हैं यह छोटे बच्चों को पहनाने वाले कपड़े हैं टी शर्ट वगेरा हैं जिन्स पैंट यहाँ पर सब कुछ है कुछ भी ऐसा नहीं बाकी है कि सिर्फ साडिया यहाँ साडियां भी हमको दिखी है एक दो जगा पर साडियों के भी एक दो स्टॉल हैं बहुत ज्यादा इस्टॉल तो नहीं हैं साडियों के लेकिन हाँ एक दो जगा पर स्टॉल हैं तो आई स्मान के लिए हमने 3-4 सर्ट खरी दी हैं जो creative deficit ए मिल रही थी तू हमने काफी अच्छी लगी है और डिजाइन दार भी है थोड़ा फैंसी में भी है यहाँ पर और कपड़ा भी इसका बहुत सौफ्ट है बहुत अच्छा कपड़ा है गर्मियों में पहनने वाली टी सेटे हैं लेकिन कुछ लोग इसमें से अगर छाट पा रहे हैं ढूंट पा रहे और जिंस वगेरा भी है तो यह वहन है जो कि हस्वेंट के लिए जिंस देख रही है तो यह देख सकते हैं आप लोग कि जिंस भी हैं यहाँ पर हरसाइस की हैं बस इसमें इतना ही काम आपको करना है कि साइज आपको अपने हिसाब से डूनना पड़ेगा आपको और दिन चरेगा मुझे सुनने में आ रहा है कि यह एक ही दो दिन में यह सेल खतम भी होने वाली है और यहाँ पर blanket भी है आप लोग देख सकते हैं bed seat blanket यह सारी चीजें भी मिल रही है जो कि bed seat है वो 500 रुपए में है और जो यह blanket है इसकी MRP 800 रुपए है तो यहाँ पर blanket और चादर सब कुछ मिल रहा है blanket आप सर्दियों में ओड़ सकते हैं चादर बिचा सकते हैं हर season में तो यहाँ पर कुल मिला कर woolen का जो stock है वो भी है और जो cotton का stock है वो भी है यह भीड आप लोग देख सकते हैं यह हमने बाहर से दूर से suit किया है तो आपको हर stall पर बहुत सारे लोग दिखाई दे रहे होंगे और यहाँ पर plastic का भी सामान है plastic के bottle वगेरा भी यहाँ पर मिल रही है अभी हम वो भी आपको दिखाएंगे तो देख सकते हैं आप हर stall पर आपको लोग दिखाई दे रहे हैं क्योंकि भीड यहाँ पर है लेकिन उस तरह से भीड नहीं है कि आप कुछ खरीद ना सको इतनी भीड है कि आप अच्छे से अपना जो भी लेना है आप अपना कपड़े वगेरा ढून सकते हैं select कर सकते हैं size भी select कर सकते हैं और यह देखे कितना बढ़िया सा बैट का है जो कि यह सुनने में आ रहा है कि यह उत्रा खंड का जो भी माल यहां पर है यह सारा उत्रा खंड का है उत्रा खंड की सेल लगी हुई है यहां पर और यह जो बैठने वाले हैं हमारे गोल गोल जो आप लोग देख रहे हैं यह 600 रुपए में एक दिया बेच रहे हैं यह तो बहुत कमी लोग ले रहे हैं वैसे जो भी होगा कोई एक दो लोग ले रहे होंगे या आइसमान हमारे बहुत ठक गए हैं एक घंटा हो गया है हम लोगों को खड़े-खड़े क्योंकि यहाँ पर कपड़े छाटने पड़ रहे हैं और मन पसंद कपड़े निकालने पड़ रहे हैं साइस वगेरा भी देखना पड़ रहा है त अपनी बास्केट से निकाल निकाल कर देख रहे हैं कि क्या अच्छा है या नहीं अच्छा है मौसी को दिखा रहे हैं कि मौसी अगर पसंद करेंगी तो लेंगे नहीं पसंद करेंगी तो नहीं लेंगे तो यह जो टॉप हैं कि तीन-तीन सो रुपय में टॉप भी मिल रहे और यह प्लास्टिक का भी समान है यहां पर बॉटल बहुत अची अची बॉटले हैं तो आप लोग देख सकते हैं ठंडा पानी गरम पानी हर तरह की बॉटल है यहां पर और सेकर भी है यहां पर छोटे बड़े सेकर भी मिल जाएंगे आपको बहुत सारे जो भी यह बॉटल हैं बहुत तरह तरह की डिजाइन की बॉटले हैं और यह टेड़ी बीर भी बहुत सारे हैं यहां पर हर तरह का स्टॉल लगा हुआ है आप लोग अगर टाइम है आप लोगों के पास तो एक बार जरूर जाहिएगा यह पिकेटली होटल में है लखनव में जो कानपुर रोड पिकेटली होटल पड़ता है वहीं पे बेस्मेंट में यह सेल लगी होई है और आप लोग आगर आना चाहते हैं तो बिल्कुल आईए और एक बार देख लीजिए अगर आप कपड़ा लेना चाह रहे हैं या उलेन में कुछ भी लेना चाह रहे हैं बच्छों के लिए लेन करने के बाद अब हम लोग घर की तरफ जा रहे हैं तो आप लोग देख रहे हैं सबी लोग अपना-पना एक-एक कैरी बैक लिए हुए हैं और नेस्ट वीडियो में हम आपको बिल्कुर दिखाएंगे कि हमने क्या-क्या खरीदा है हो गई हमारी सॉपिंग और अब हम लोग जा रहे हैं हमने बहुत सारी सॉपिंग किये और हम सब आपको दिखाएंगे